Virat Kohli ट्रोल हो रहे हैं, शायद होना भी चाहिए। उनकी कप्तानी में भारतीय cricket team T twenty world cup में लगातार दूसरा मैच हार चुकी है। पाकिस्तान से 10 विकेट से हारी टीम इंडिया को New Zealand ने 8 विकेट से पीट दिया। ऐसे प्रदर्शन के बाद कप्तान पर सवाल उठाना, उन्हें ट्रोल करना स्पोर्ट्स की दुनिया की आम प्रैक्टिस है। लेकिन कोहली का मामला थोड़ा अलग है। कोहली को टीम के प्रदर्शन से ज़्यादा उनके विचारों के लिए ट्रोल किया जा रहा है। देश में मिलने वाली एक खास प्रजाति को कोहली का बोलना पसंद नहीं, क्योंकि कोहली के बोलने में ना तो चाटुकारिता है और ना ही सरेंडर। कोहली का बोलना ठीक वैसा ही है जैसा एक गणतंत्र के नागरिक का होता है, बेखौफ और सपाट। कोहली आम का स्वाद पूछने की जगह कड़े सवाल कर रहे हैं, वो दूसरों का बटुआ देखने की जगह दो कौड़ी के ट्रोल्स को उनकी जगह दिखा रहे हैं और इसका खामियाजा भी उठा रहे हैं। ऐसे ट्रोल्स को एक नेक सलाह देने से पहले आप लोगों को इस केस की थोड़ी डिटेल्स बता देते हैं। कोहली के ट्रोल होने में मुख्यतः दो मामले हैं। पहला, उन्होंने कुछ दिन पहले अर्थपूर्ण Diwali मनाने के टिप्स देने की बात कही थी। ध्यान दीजिएगा, सिर्फ देने की बात कही थी, उन टिप्स में क्या होगा किसी को नहीं पता था। लेकिन धर्म धुरंधरों ने टिप्स आने का वेट किए बिना कोहली को ट्रोल करना शुरू कर दिया। सस्ते ट्रोल्स तो खैर फुल टाइम में यही करते हैं, लेकिन कई चोले वाले इन्फ्लुएंसर्स ने भी यही रास्ता पकड़ा। रोस्ट के नाम पर सिर्फ रोस्टेड चिकन समझने वालों ने लंबे लंबे रोस्ट लिख डाले कि कोहली खेलने की जगह वोक बन रहे हैं और इनकी परिभाषा में वोक होने का अर्थ धर्म विरोधी, सॉरी हिंदू द्रोही होना है। इनकी हिंदुत्व की परिभाषा में ना तो सर्वधर्म समभाव है और ना ही वसुधैव कुटुंबकम। खैर, ये दोनों तो बड़ी चीज़ें हैं, इनकी परिभाषाओं में तो तर्क और तथ्य भी नहीं है। थैनोस माफिक इन्हें जो सही लगे बस वही होना चाहिए, और अगर ये नहीं हुआ तो ये अपना सस्ता डेटा और टच स्क्रीन फ़ोन लेकर आप पर टूट पड़ेंगे और आपके तमाम सर्टिफिकेट्स रद्द कर देंगे। ये अलग है कि खुद इनके पास सर्टिफिकेट के रूप में मिस्ड कॉल मारकर मिलने वाले सर्टिफिकेट के अलावा कुछ नहीं है, लेकिन दूसरों का सर्टिफिकेट रद्द करने में इनका कोई सानी नहीं है और बुद्धि इनको आनी नहीं है। ये हुआ पहला मसला। दूसरा रहा कोहली द्वारा शमी को सपोर्ट करना। पाकिस्तान के खिलाफ हार के बाद लोगों ने Mohammad Shami को जाने क्या-क्या कहा था। पाकिस्तानी देशद्रोही बताते हुए उन्हें जमकर गालियां दी थी और कोहली ने इसी मसले पर शमी का सपोर्ट कर दिया। बस फिर क्या था, इनके अंदर की ज्वाला भभक गई, क्योंकि रात 9 बजे आने वाले एक कॉमेडी शो में इन्हें बताया जा चुका था कि शमी को गाली देने वाले पाकिस्तानी थे।
और उस स्टैंड अप कॉमेडियन पर झकझोर भरोसा करने वाले इन लोगों ने उस प्रोग्राम को कोट करना शुरू कर दिया। ऐसा भी नहीं था कि ये लोग New Zealand के खिलाफ मिली हार से पहले गुफा में थे, ये पहले से एक्टिव थे, लेकिन New Zealand के खिलाफ मिली हार ने इन्हें और गति दे दी और फिर ये उसी द्रुत गति पर सवार होकर विश्वमन करने लगे। जबकि कोहली ने शमी के सपोर्ट में कोई बहुत बड़ी बात भी नहीं बोली थी। उन्होंने तमाम बातों के साथ बस इतना ही कहा था, इस बात के पीछे एक अच्छा कारण है कि फील्ड पर हम खेल रहे हैं, ना कि सोशल मीडिया पर मौजूद कुछ रीढ़ विहीन लोग जिनके पास किसी से व्यक्तिगत तौर पर बात करने का जिगर भी नहीं है। वे अपनी पहचान छिपा लेते हैं और सोशल मीडिया के जरिए लोगों पर हमला करते हैं, उनका मजाक बनाते हैं और यह आज की दुनिया में मनोरंजन का सोर्स बन गया है, जो कि बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है और मुझे निराश करता है, क्योंकि यह किसी मनुष्य की क्षमता का सबसे निकृष्ट स्तर है जहां तक कोई गिर सकता है। और मैं इन लोगों को इसी नज़र से देखता हूं। मेरे लिए किसी भी व्यक्ति के धर्म के आधार पर उस पर हमला करना किसी मनुष्य द्वारा की जाने वाली सबसे नीच हरकत है। सभी के पास किसी भी परिस्थिति पर अपनी राय रखने का अधिकार है, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर मैंने कभी भी किसी के भी साथ धर्म के आधार पर भेदभाव करने के बारे में सोचा भी नहीं। यह हर व्यक्ति के लिए बेहद पवित्र और व्यक्तिगत चीज़ है, इसे वहीं रहना चाहिए। अब बताइए, इसमें गलत क्या है? क्या ये लोग आइडेंटिटी छिपाकर हमले नहीं करते? क्या ये रीढ़ विहीन नहीं हैं? अगर इनके पास रीढ़ होती तो ये अपने बिग बॉस के गलत फैसलों के खिलाफ भी तो तनकर खड़े होते। इनसे अच्छी तो गमोरा और उसकी सिस्टर नेब्यूला ही थी, जो अंत में ही सही थैनोस के खिलाफ खड़ी तो हो गई। और बचे दो तीन पॉइंट्स में जिस निकृष्टता और नीचता की बात की गई है वो तो हम रोज़ देखते ही हैं। तो फिर कोहली के इस बयान से क्रोधित होने जैसा क्या था? मैं कोई मेरी क्वालिटी इतनी सटीकता से बताता तो मैं तो नेवर ही एंग्री होता। और इसीलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है, भगवान के लिए इसे बंद कर दीजिए, मत कीजिए ऐसा। अपनी तारीफ स्वीकारना सीखिए मित्रों, ये रोज़ रोज़ नहीं होती। नमस्ते, मेरा नाम सूरज है, आप दी lallantop देख रहे थे। कैमरे के पीछे हमेशा की तरह दीपक जी हैं। अगर आपने हमारा नया स्पोर्ट्स का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि धीरे-धीरे तमाम सारी चीज़ें वहाँ शिफ्ट हो रही हैं। हम स्पोर्ट्स की तमाम चीज़ों को वहाँ शिफ्ट कर रहे हैं। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए दी lallantop. शुक्रिया।